अस्सलामुअलैकुम। आज हम बना रहे हैं प्रॉन्स। इसको झींगे भी बोलते हैं और इसे बड़े भी आते हैं, लॉबस्टर इसे बोलते हैं और इसे छोटे भी होते हैं। ये मीडियम साइज़ के प्रॉन्स हैं और इसको मैं साफ़ करना आपको दिखाऊंगी किस तरह से साफ़ करते हैं और किस तरह से इसके पकौड़े बनते हैं। मैं पकौड़े बनाऊंगी, मैं ग्रेवी या सब्ज़ी नहीं बनाऊंगी। इसकी बहुत सारी वैरायटीज़ बनती हैं, लेकिन मेरे यहाँ बच्चों को इसके पकौड़े पसंद है, सिर्फ फ्राई पसंद है, तो मैं फ्राई बना के आपको दिखाऊंगी। उसकी ऊपर की मुंडी तोड़ दी और उसके ऊपर का ये प्लास्टिक का सा शेल होता है, ये पूरा हमें उतारना होता है इसके ऊपर से। इस तरह का प्लास्टिक जैसा शेल होता है। हम बारबेक्यू वगैरह में जाते हैं, इतने सफाई से हमें नहीं मिलते होंगे जितने सफाई से हम लोग घर में बनाते हैं और साफ़ करते हैं। और देखिए, इसको बहुत टाइम लगता है साफ़ करने में। मुझे तो बहुत टाइम लगता है साफ़ करने में, और लोग कैसे करते हैं पता नहीं, लेकिन मुझे बहुत टाइम लगता है। इसके अंदर दो ब्रेन होती हैं, उनको निकालना होता है। वो गंदी सी काली सी होती हैं। देखिए, सुई ले लीजिए, सुई से या टूथपिक से आप निकालिए। ये ब्लैक कलर की नसें सी होती हैं, इसको पकड़ के खींचना होता है और इसको निकालना होता है। इसमें बहुत टाइम लगता है। मैं तो इसको निकालती हूँ और लोग पता नहीं निकालते हैं या नहीं निकालते हैं, लेकिन दोनों साइड से निकालना होता है, ऊपर से भी और नीचे से भी। देखिए, बीच में से ऐसे निडल डालूंगी और खींचूंगी। देखिए, ये निकली बीच में से। और इसे अगर नहीं निकालते हैं तो कड़वा टेस्ट आता है। जब फ्राई करके खाते हैं या सब्ज़ी बना के, ग्रेवी बनाकर या बिरयानी बना के इसकी, तो गंदा सा टेस्ट आता है। इसलिए इसको निकालना बहुत ज़रूरी होता है। इसकी पूरी सफाई तभी होती है। ये साफ़ करने के बाद इतना बड़ा हुआ, छोटा सा रह जाता है, और फ्राई करने के बाद तो और भी छोटा सा हो जाता है, लेकिन इसका टेस्ट एक नंबर होता है। जो ये खा लेगा तो वो दूसरी चीज़ें पसंद ही नहीं करता है। पहले हम भी इसे पसंद नहीं करते थे, नहीं हमारे यहाँ यूपी में नहीं मिलती थी, मिलते हैं ये चीज़ें, लेकिन यहाँ बॉम्बे आके ही हमने शुरू किया है खाना, तब से हमें पसंद आने लगे, बच्चों को भी पसंद आते हैं। लेकिन सिर्फ खाते फ्राई करे हुए हैं, दूसरी चीज़ें बनाकर हम लोग नहीं खाते हैं। इस तरह से मैं इसको साफ़ कर लूँगी। ये दो किलो प्रॉन्स थे और मुझे साफ़ करते करते कम से कम लगे हैं दो घंटे मुझे साफ़ करने में इनको प्रॉन्स को लग गए थे। लेकिन मैंने अच्छे से एकदम क्लीन करके साफ़ करे हैं। गंदगी बिल्कुल पसंद नहीं है, मैं बिल्कुल साफ़ करके करती हूँ। और कोई पसंद ही नहीं करता हमारे यहाँ, अगर इसकी नस उस नहीं निकालते हैं तो कोई खाना ही नहीं चाहता है। आप लोग भी साफ़ करें तो इसी तरह से करें, यहाँ तो सभी लोग जानते हैं और पता ही होगा यहाँ पर लोगों को महाराष्ट्र में कि किस तरह से साफ़ करते हैं। इसी तरह से मैं सब अपने प्रॉन्स साफ़ कर लूँगी। ये बहुत ज़्यादा हैं, दो के जी थे तो मुझे टाइम ज़्यादा लग गया, नहीं तो जल्दी हो जाता। अब देखिए मेरे सारे साफ़ हो गए हैं, दो घंटे बाद साफ़ हुए। ये इतना साफ़ करने के बाद इतने निकले। अब इसको मैं अच्छे से वॉश करूँगी और मैं वॉश करने के लिए इसमें नींबू डालूँगी। नींबू से अच्छे से वॉश करके और मैं इसमें फ्राई करने के लिए मसाला लगाऊँगी। देखिए नींबू से मैंने वॉश कर लिए थे, अच्छे से चार पांच पानी से धो लिए। फिर दो चम्मच भरकर मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट इसमें डाला और नमक डाला हस्ब ज़रूरत, ज़्यादा नमक की ज़रूरत नहीं होती है इसमें, थोड़ा ही नमक पड़ता है। और नमक डाला मैंने और हल्दी पाउडर थोड़ा डाला। बहुत से लोग कलर भी डालते हैं, लेकिन मैं कलर नहीं डालती हूँ, मैं हल्दी ही डालती हूँ। कलर से रेड कलर के हो जाते हैं थोड़ा। रेड चिली पाउडर दो मिर्च चम्मच छोटे वाले हैं मेरे, दो से ढाई चम्मच मैंने डाले हैं। आप लोग इसमें थोड़ी सी मिर्ची ज़्यादा ही लगती है, तभी टेस्ट इसका अच्छा आता है। और इसमें अब मैं डालूँगी नींबू, दो नींबू आप डाल सकते हैं, मेरे ज़्यादा हैं तो मैं दो नींबू डाल रही हूँ, दो से ढाई नींबू भी आप डाल सकते हैं। और क्वांटिटी देखकर आप अपने नींबू डालिए, थो, मतलब थोड़े हैं तो थोड़ा नींबू डालिए। और इसको प्रॉन्स को चाइनीज़ स्टाइल में भी बनाते हैं, कैप्सिकम प्याज डालकर सॉसेस डालकर, वो भी अच्छे लगते हैं। मैं वो भी कभी-कभी बच्चों को बना के देती हूँ। और इस तरह के फ्राई कर दो तो दाल चावल के साथ में, और ये फ्राई करे हुए दे दो तो अच्छे लगते हैं खाने में, बहुत टेस्टी लगते हैं। अभी सिर्फ मैं यही मसाले, इतने ही मसाले मिक्स करके रखूँगी। और जब मैं फ्राई करूँगी उस टाइम पर चावल का आटा या कॉर्नफ्लोर, ये दो मैं चीज़ों में से एक चीज़ डालूँगी। मुझे हल्दी कम लग रही थी, थोड़ी सी हल्दी मैंने और ऐड कर ली इसमें। और इसको मैं मिक्स करके अलग-अलग मतलब टिफ़िन में जैसे आपको रखना है आप रखिए, अलग रखिए, एक साथ रखिए, जितने बनाना है आपको जैसे। और मैं इसको करके रख दूँगी, टिफ़िन में करके रख दूँगी। और जब मैं फ्राई करूँगी तब आपको दिखाऊँगी। देखिए मेरे दो किलो प्रॉन्स इतने से हुए, एक किलो करीब प्रॉन्स भी नहीं लग रहे हैं, थोड़े से ही प्रॉन्स बने। और जब मैं फ्राई करूँगी तो आपको दिखाऊँगी। अब मैं फ्राई करने जा रही हूँ तो इसमें मैंने दो चम्मच भरकर चावल का आटा डाला है। आप अगर चावल का आटा नहीं है तो कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं क्रंचीपन लाने के लिए। और उसको अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। देखिए ये मिक्स कर लिया मैंने।
और ये थोड़े से ही तेल में फ्राई हो जाते हैं, इनको ज़्यादा तेल नहीं लगता है। फ्राई पैन में आप थोड़ा सा तेल डालिए और उसमें फ्राई करिए। ये बहुत टेस्टी बनेंगे, आप बनाकर कभी देखें और खाएँ तो बहुत अच्छे लगेंगे। जहाँ अगर प्रॉन्स मिलते हैं, झींगे मिलते हैं, वो लोग बनाएँ और खाएँ तो देखें और तो मुझे बताएँ कमेंट्स करके उन लोगों के प्रॉन्स कैसे मिले। हमारे यहाँ यूपी में तो नहीं मिलते हैं इतने बड़े बड़े झींगे। ये सी आइटम है और सी फ़ूड है ये, इसलिए यहाँ पर बॉम्बे में ज़्यादा मिलते हैं। मेरे देखिए फ्राई हो गए और मैं इनको डिश आउट करके थोड़ी देर में आपको दिखाऊंगी। इसी तरह से मैं और भी अपने फ्राई कर लूँगी। और ये बहुत कम तेल में फ्राई होते हैं। तेल आप बिल्कुल थोड़ा सा डालिए, ज़्यादा तेल मत डालिए, क्योंकि जो तेल बच जाता है फिर वो वेस्ट होता है, किसी और चीज़ में आप यूज़ नहीं कर सकते। वो थोड़ी सी प्रॉन्स की स्मेल होती है जो मछली की, वो आने लगती है उसमें, इसलिए मैं थोड़ा ही दो तीन चम्मच तेल डालकर उसी में फ्राई करती हूँ। इस तरह से सारे फ्राई करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। और धीमी आंच पर आप करिए, मीडियम धीमी से थोड़ी ज़्यादा मीडियम पर फ्राई करिए। देखिए मेरे फ्राई हो गए हैं और ये इस तरह से हुए हैं। इसको प्याज और नींबू के साथ, नींबू के साथ खाइए, दाल चावल सब्जी रोटी के साथ में खाइए, ऐसे बहुत टेस्टी लगेंगे। एक बार बच्चे खाते हैं तो लगता है उन्हें खाते ही जाएं, मांग मांग कर खाते हैं। आप ज़रूर बनाइए, इंशाअल्लाह आप लोगों को सबको पसंद आएंगे। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिए।